जय हिंद दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे इस देश में हो रहा सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान कोवैक्सीन और कोविशील्ड के बारे में। क्या है उसका वर्तमान परिदृश्य, इसको हम तीन पार्ट में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि वर्तमान में अभी इसका ये इतना चर्चा में क्यों है, साथ ही साथ देखेंगे और क्या इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ा है। तो दोस्तों, अभी वर्तमान का जो परिदृश्य है, भारत सरकार ने इस देश में जो सर्वव्यापी टीकाकरण अभियान है उसको अपने साथ साथ दक्षिण एशियाई के देश और साथ ही साथ हिंद महासागर के दो देश को फ्री ऑफ कॉस्ट टीका देने का वादा किया है। तो दोस्तों, इससे क्या हो रहा है कि हमारा देश का जो विदेशी जो संबंध है वो मजबूत हो रही है। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं कि ये दक्षिण एशियाई देश कौन-कौन है और उसका क्या-क्या प्रभाव आगे पड़ सकता है। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं नेपाल की। नेपाल को भारत सरकार ने 10 लाख कोरोना वैक्सीन का डोज फ्री ऑफ कॉस्ट दिया है, जिससे भारत और नेपाल के बीच जो तनाव की स्थिति हो गया था उसमें सुधार हो गई है। उसके बाद और भी म्यांमार हो गया, बांग्लादेश हो गया, आपको अफगानिस्तान हो गया, श्रीलंका हो गया, मालदीव हो गया। साथ ही साथ हिंद महासागर में दो पड़ोसी देश, एक सेशेल्स है और एक मॉरिशस है, वहाँ पर भी फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ भी कोरोना टीका दिया गया है। तो दोस्तों, हम इसको पहले मैप के माध्यम से आपको समझा रहे हैं कि ये हमारा देश भारत है और ये मेरा पड़ोसी देश नेपाल है और यहाँ पड़ोसी देश बांग्लादेश है, भूटान है, यहाँ श्रीलंका है। देखिए, ये मेरा भारत है, यहाँ नेपाल है, ये बांग्लादेश है, ये भूटान है, यहाँ श्रीलंका है, ये देखिए मालदीव है, यहाँ एक देश हिंद महासागर का देश अपना मॉरिशस है और एक सेशेल्स है। और एक देखिए, एक्चुअली जो म्यांमार है मेरा दक्षिण एशिया में नहीं आता है, ये दक्षिण पूर्व एशियाई में आ जाता है। अब ध्यान देना है कि आखिर ऐसा क्या हुआ है। सबसे पहले कुछ दिन पहले चर्चा में था, चीन के बहुत सारे बहकावे में आकर नेपाल ने भारत के साथ अपना संबंध को खराब कर लिया था और अभी जो 10 लाख का जो डोज दिया गया है, जिससे भारत और नेपाल के बीच जो रिश्ता है बहुत ही अच्छा हो गया है। देखते हैं इस चीज़ को हम बारी बारी से समझते हैं। ये जो भारत की नीति है, भारत सरकार की, उसको neighbourhood फर्स्ट पॉलिसी नीति कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Neighbourhood first policy. इसको वैक्सीन नीति भी हम कह सकते हैं, इसको वैक्सीन पीएम मोदी का वैक्सीन नीति भी कहा गया है। ये देखिए, विश्व का सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान है। दोस्तों, ये जानकारी लेना है, ये जो हमारा टीकाकरण अभियान हो रहा है पूरे विश्व का सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान है। देखिए, दक्षिण एशिया के साथ साथ अभी हम बता दिए थे सबका लोकेशन, हिंद महासागर के दो देश, एक मॉरिशस और एक सेशल्स। देखिए कहाँ कहाँ कितना कितना डोज दिया गया है। नेपाल में 10 लाख, भूटान में डेढ़ लाख, म्यांमार में पंद्रह लाख, बांग्लादेश में बीस लाख, मालदीव में एक लाख, मॉरिशस में एक लाख, सेशल्स में पचास हज़ार और जो श्रीलंका और अफगानिस्तान है इस पर अभी हमारा बातचीत जारी है। इसके परिणाम स्वरूप क्या देखा गया कि जो नेपाल के स्वास्थ्य मंत्री हैं उनका नाम है हरदेश त्रिपाठी, वो बहुत सारा बधाइयाँ भारत को और भारत की जनता को और पीएम मोदी को दे रहे हैं। साथ ही साथ केपी शर्मा ओली भी पीएम मोदी को बहुत सारा ट्वीट करके बधाई दिए हैं। आगे देखना है, अब इसमें चीन और पाकिस्तान जो है बहुत बौखलाया हुआ है। कारण क्या है कि कोरोना को फैलाने वाला चीन का सबसे बड़ा पॉलिसी यही रहता है, वो आर्थिक मदद की प्रलोभन देकर किसी भी देश को आर्थिक प्रलोभन देकर उसको कर्ज के डाल में डुबा देता है। अभी जब ज़रूरत है सबको सहायता पहुंचाने के लिए, तो हमेशा चीन का पॉलिसी यही रहा है कि वो सहायता उसी को करता है, अपना सहायता में भी वो पहले फ़ायदा ही ढूंढता है। तो ये देखिए चीन का आर्थिक चीन जो है आर्थिक मदद के में सभी देश को कर्ज के जाल में फंसा देगा। उसके बाद वो सहायता में क्या देखता है, फ़ायदा। कारण क्या है, जब नेपाल से उसको कोरोना वैक्सीन की बात चल रही थी तो नेपाल के जो ड्रग कंट्रोलर है उन्होंने चीन को बोला, जो वहाँ का जो वैक्सीन था उसका स्पष्टीकरण मांगा, उसके डॉक्यूमेंट्स के बारे में, क्या ये यहाँ तक कि नेपाल को चाइना के वैक्सीन पर भी भरोसा नहीं है। तो उन्होंने दस्तावेज को मांगा और चीन ने इस दस्तावेज को देने से इनकार कर दिया। तो नेपाल उसके बाद चीन के कोरोना वैक्सीन को खारिज कर दिया, नहीं लिया। उसके बाद देखना है बांग्लादेश जो है चाइना को वैक्सीन के लिए ऑर्डर दे रखा था। उसके बाद बांग्लादेश से चीन ने बांग्लादेश से काफ़ी कीमत की मांग की है, जिसके कारण बांग्लादेश ने ऑर्डर को वापस कर लिया है। और बांग्लादेश के जो अब्दुल मोमेन है, जब भारत के द्वारा जब सहायता दिया गया तो वहाँ के विदेश मंत्री का नाम है अब्दुल मोमेन, उन्होंने भी भारत को बहुत सारा बधाई दिया है। अब देखना है सबसे बड़ा तो ज़्यादा उछल रहा था पाकिस्तान, जो हमेशा चाइना के फेवर में रहता था। जब ज़रूरत हुई कोरोना वैक्सीन की इस महामारी में लोगों की सुरक्षा करने के लिए, तब चाइना ने अपना रंग दिखाते हुए पाकिस्तान से भी ऊंची कीमत की मांग की है। और इतना ही नहीं, पाकिस्तान को यहाँ, यहाँ तक देखना है कि भारत तो अब सभी देशों को कोरोना वैक्सीन फ्री में दे ही रहा है, साथ ही साथ वहाँ के जो राजधानी देश में भी अपने ही विमान एयर इंडिया से वहाँ पे पहुँचा रहा है। लेकिन पाकिस्तान से क्या किया है चाइना ने, बोला है कि आप अपना विमान चाइना में भेजें, तब हम आपको कोरोना वैक्सीन देंगे, वो भी ऊंची कीमत पे। उसके बाद ध्यान देना है, कि इससे क्या है आगे का राह, यानी भारत का जो है सभी पड़ोसियों के साथ क्या हो रहा है, संबंध अच्छा हो रहा है। अब आगे समझते हैं, ये कोविन ऐप कहने का अर्थ है कि इसके पहले जो है जब हमको मंजूरी मिला था तो भारत में जो टीकाकरण का जो शुरुआत करना था उसके लिए आपको सबसे पहले करना यह था कि एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना था जिसका नाम था कोविन ऐप। क्या नाम था? कोविन ऐप। उस, उससे होता क्या था कि सबसे पहले आप रजिस्टर करिए उसको, और उस रजिस्टर करने के बाद आपको वो समय समय पे जानकारी देती थी कि आपको अपने निजी यानी कोई भी नज़दीकी आपके शहर में आपका जो स्वास्थ्य हॉस्पिटल है वहाँ आपको वैक्सीन दिया जाएगा, और साथ ही साथ वो इस चीज़ की भी जानकारी देती है कि आपको अगला डोज कब मिलेगा। अब आगे ध्यान देते हैं, भारत में जो दो वैक्सीन है, आखिर कौन सा दो वैक्सीन है जिसको मंजूरी मिला है और सबको वो दे रहा है। सबसे पहले भारत में और ब्रिटेन, भारत और ब्रिटेन के सहयोग से उस वैक्सीन का नाम है कोविशील्ड। भारत की कंपनी सीरम इंस्टीट्यूट जो कि पुणे में है, महाराष्ट्र के पुणे में, और ब्रिटेन का एस्ट्राजेनेका, दोनों ने मिलकर इस वैक्सीन को तैयार किया था। लेकिन यहाँ पे भारत की एक भारत बायोटेक कंपनी जो कि हैदराबाद में है, उन्होंने स्वदेशी प्रथम अपना खुद का इस एक वैक्सीन तैयार किया जिसका नाम है कोवैक्सीन। ये कहाँ की कंपनी है? भारत की खुद की कंपनी है, हैदराबाद में। और सबसे बड़ा बात यहाँ फैक्टर ये देखना है कि इस भारत बायोटेक में हमारे अलग-अलग चौंसठ देशों का जो राष्ट्राध्यक्ष है, यानी अपने द्वारा वो राजदूत को भेजे थे इस प्रक्रिया को देखने के लिए कि कैसे कैसे यहाँ पे वैक्सीन तैयार हो रहा है। साथ ही साथ इस क्यों भेजा गया था कि आगे की राह देखने के लिए कि अगर ये सक्सेस रहेगा तो भारत के साथ वो साथ जो है वो वैक्सीन के लिए करार करेंगे, डील करेंगे, जिससे हमारा भारत देश का हो जा विदेशियों के साथ क्या होगा, संबंध और मजबूत होता जाएगा। अब देखना है इसका जो शुरुआत हुआ था फर्स्ट चरण में तीन करोड़ को डोज देना था, वो आम आदमी को नहीं मिलता। तीन करोड़ में सबसे पहले डॉक्टर, नर्स, पुलिस, आर्मी और साथ ही साथ एम्बुलेंस के जो भी स्टाफ थे उनको देना था। कहने का मोटे तौर पे आपको समझना है कि उनको देना था कि जो सबसे पहले कोरोना वॉरियर्स के रूप में कोरोना में सबसे आगे अपना योगदान दे रहे हैं। अब देखिए यहाँ चुनौती की है, निगेटिव परिणाम क्या पड़ा। सबसे पहले इसका निगेटिव परिणाम यही पड़ा कि भारत सरकार ने लोगों की भरोसा को नहीं जीत पाया। एक हालिया का घटना यह है कि जो पुणे का सीरम इंस्टीट्यूट था उसकी फैक्ट्री में आग लग गई, तो लोगों का भरोसा देख कम गया कि अब क्या होगा, इस वैक्सीन का क्या होगा। तो उन्होंने यह साफ स्पष्ट कर दिया है कि जो वहाँ पे कंपनी में आग लगी थी वो नई वाले बिल्डिंग में, और जो वैक्सीन का जो तैयार हो रहा था वो नई वाली बिल्डिंग में नहीं हो रहा था, वो पुरानी वाली बिल्डिंग में हो रहा था। तो ये तो हो गया। उसके बाद इसका सभी का भरोसा कम था। दूसरा देखना है कि यहाँ के लोगों में और यहाँ की राज्य सरकार की जनता का ये कहना था कि इतना कम समय समय में ये जो हमारा कोवैक्सीन है इसका मंजूरी कैसे मिल गया, क्योंकि कोवैक्सीन के लिए कम से कम दो साल का कोई भी चीज़ का अगर वैक्सीन का मंजूरी देना होता है तो विभिन्न उसको चरणों से गुजरना पड़ता है। तो इतना कम समय में आप इसको मंजूरी कैसे दे दिए। और साथ ही साथ इसका एक कमजोरी था कि इसका जब तीसरा चरण का जब क्लिनिकल ट्रायल हो रहा था तो इसका पारदर्शिता जो है जनता के सामने नहीं दिखाया गया था, जिससे लोगों में भरोसा कम गया। उस, उसके बाद निगेटिव क्या इम्पैक्ट पड़ा कि जो स्वास्थ्यकर्मी थे उनका भी इसके ऊपर भरोसा नहीं था। उनका कहना था कि जो लोग इन्फेक्शन है, किसी भी चीज़ से इन्फेक्शन होता है, उनको ये टीका नहीं लेना चाहिए। तो ये भी उन एक निगेटिव इम्पैक्ट था। उसके बाद देखना था विभिन्न राज्यों के में जो अनुमान किया गया था कि सभी राज्यों में कितना कितना हमको वैक्सीन देना है। एक एग्जाम्पल के तौर पे तमिलनाडु को जो है सबसे स्वस्थ राज्य के रूप में दर्जा दिया जाता है, तो वहाँ जो देखा गया फर्स्ट चरण में तो मात्र 16% लोग ही इस वैक्सीन को लिए। कहने का अर्थ है कि उनका अनुमान, भारत सरकार का अनुमान था कि मान के चलिए 100 व्यक्ति में मात्र ऐसे 16 व्यक्ति हैं जिन्होंने ही कोरोना वैक्सीन को लिया है, बाद बाकी नहीं लिया। तो ये एक निगेटिव इम्पैक्ट है। अब देखना है आगे की क्या राह है कि अब जो है इससे आगे की क्या राह है भारत सरकार को। अब देखना है जब ये सब निगेटिव इम्पैक्ट देखा गया तो आगे की राह पीएम मोदी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बोला कि जो अगला दूसरा चरण आएगा उसमें पीएम मोदी खुद जो है वैक्सीन को टीकाकरण लेंगे, अब खुद टीका वो लेंगे। साथ ही साथ सभी राज्यों के मुख्यमंत्री, एमएलए, एमपी जो 50 वर्ष से ऊपर है वो दूसरे चरण में क्या करेंगे, टीका लेंगे। अब देखना है कुछ विपक्षों का भी सवाल था। अब पक्ष और विपक्ष तो बना ही रहता है, तो विपक्षों का ये कहना था कि सभी राज्यों के, सभी देशों के राष्ट्राध्यक्ष जो होते हैं, बहुत सारा, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम समझा रहे हैं कि जैसे कहने का अर्थ है कि अभी जो निवर्तमान माने वर्तमान में जो अमेरिका के राष्ट्रपति बने हैं जो बाइडेन, उपराष्ट्रपति कमला हैरिस और ऐसे भी बहुत हैं, उन्होंने सबसे पहले कोरोना टीका लिया। तो क्या हमारे देश के जो बड़े-बड़े नेता लोग हैं, प्रधानमंत्री है, एमएलए है, मुख्यमंत्री है, ये टीका क्यों नहीं ले रहे हैं? तो उनका ये सवाल था कि लोगों में विश्वास तभी जगेगी जैसे अलग देशों के राष्ट्राध्यक्ष जैसे कोरोना टीका लगवाते हैं। जैसे हम उदाहरण दे रहे हैं जो बाइडेन, कमला हैरिस, ये अभी वर्तमान में यूएसए अमेरिका के राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति है, और ये जो माइक पेंस है ये भी इससे पहले वो वहाँ के क्या थे, उपराष्ट्रपति थे। एलिजाबेथ जो ब्रिटेन की रानी है वो भी कोरोना टीका ले चुकी है। बेंजामिन नेतन्याहू जो कि इजराइल के पीएम है ये भी टीका लगवा चुके हैं। और सऊदी अरब के फिर प्रिंस कौन है, सलमान है। कौन है, सलमान है, ये भी टीका लगा चुके हैं। जाहिर सी बात है शक करना तो वाजिब जायज बनता है। तो यही सब विपक्षों का सवाल था। अब क्या है, अब भारत सरकार को क्या-क्या चुनौतियां हैं। चुनौतियां जो है, सरकार का सबसे बड़ा चुनौती अभी वर्तमान में ये है कि देश की जनता का भरोसा को कायम रखना, भरोसा को जीतना। तो दोस्तों अब जो है जैसा अब न्यूज़ अपडेट आता है आगे के, मैं आपको अपडेट देता रहूँगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। धन्यवाद।